हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से 10Tak Academy के चैनल पर। गाइस इस वीडियो में पढ़ेंगे Lucent gk का टॉप 20 महत्वपूर्ण प्रश्न, ठीक ना। कितने 20 अति महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे, तो सभी प्रश्नों को रटते हुए चलेंगे। कोई सा भी एग्जाम हो, railway, NTPC, group D, UPSI, UP triple S C, सभी के लिए इंपॉर्टेंट क्लास है। चलिए स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। और लास्ट में बताने आपने कितने क्वेश्चन सही किए, लास्ट में बताने आपने कितने क्वेश्चन सही किए हैं। अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसकी फ्री PDF फाइल सभी लोग ले लो, टेलीग्राम पर मिल जाएगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, देख लो क्या क्वेश्चन बना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सभी रहने वाले हैं। किसने कहा था मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? किसने कहा था मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? प्लूटो, अरस्तु, रूसो, सुकरात। किसने कहा था? फर्स्ट क्वेश्चन का यहाँ पर बी करेक्ट है, अरस्तु ने कहा था मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। याद रखें अरस्तु इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखो यहाँ पर क्या बना, सेकेंड क्वेश्चन, ट्वेंटी क्वेश्चन करेंगे, ट्वेंटी क्वेश्चन का टेस्ट है, मॉक टेस्ट समझ लो आप सभी लोग इसमें से बताने कितने क्वेश्चन सही कर पाए हो। क्या क्वेश्चन है, किस व्यक्ति का उपनाम युग पुरुष था? किस व्यक्ति का उपनाम युग पुरुष था? आर्यभट्ट, श्री कृष्ण सिंह, महात्मा गांधी, भगत सिंह। महात्मा गांधी का भैया यहाँ पर युग पुरुष था उपनाम। महात्मा गांधी का उपनाम क्या था? युग पुरुष, याद रखें। ऑप्शन नंबर इसका भी सी करेक्ट है, याद रखें। भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? मनमोहन सिंह, चंद्रशेखर सिंह, राजेंद्र सिंह, मतलब राजेंद्र प्रसाद, या फिर इनमें से कोई नहीं। डॉक्टर मनमोहन सिंह थे यहाँ पर भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री, याद रखिए। इसके बाद प्रणब मुखर्जी बने, नहीं प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति थे, यहाँ पर प्रधानमंत्री की बात हो रही है, ठीक ना। तो भैया कौन थे यहाँ पर? सिख प्रधानमंत्री थे यहाँ पर डॉक्टर मनमोहन सिंह, याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर, भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है? भारत का राष्ट्रीय गान इनमें से कौन सा है? चार ऑप्शंस पढ़िए। भारत का राष्ट्रीय गान कौन सा है? क्या वंदे मातरम है, जनगण मन है, हे राम है, या फिर करो या मरो है? करेक्ट आंसर इसका ऑप्शन नंबर ए वंदे मातरम है भारत का राष्ट्रीय गान, याद रखें। सॉरी गीत, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम है। इसके टाइमिंग होती है गाने की पैंसठ सेकेंड, यानी एक मिनट पाँच सेकेंड होती है। यहाँ पर बात कर लें राष्ट्रीय गान की, राष्ट्रीय गान है यहाँ पर जनगण मन, इसका टाइमिंग होती है गाने की अवधि होती है बावन सेकेंड, याद रखें। दोनों क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या है, कितने समय के अंतराल में विश्व चैंपियनशिप होती है? विश्व चैंपियनशिप कितने समय के अंतराल में खेली जाती है प्रत्येक वर्ष? दो वर्ष के अंतराल में, तीन वर्ष के अंतराल में, दस वर्ष के अंतराल में, या फिर चार वर्ष के अंतराल में? करेक्ट आंसर जा रहा है इसका पांचवें क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर गाइस ए, यानी कि दो वर्ष के अंतराल में यहाँ पर विश्व चैंपियनशिप होती है। प्रत्येक वर्ष, प्रत्येक दो वर्ष में विश्व चैंपियनशिप आयोजित की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लो यहाँ पर क्या है, किस भारतीय कवि को गुरु के नाम से भी जानते हैं? किस भारतीय कवि को गुरु के नाम से भी जानते हैं? रविंद्रनाथ टैगोर, प्रेमचंद्र, स्वामी विवेकानंद, इनमें से कोई नहीं। सिक्स क्वेश्चन का ए करेक्ट है, रविंद्रनाथ टैगोर को जानते हैं हम लोग गुरु के नाम से, ठीक ना। गुरु के नाम से किसको जानते हैं? गुरु किस भारतीय कवि को गुरु के नाम से जानते हैं? रविंद्रनाथ टैगोर को। Option number B A correct answer इसका है, याद रखें आप सभी। सिक्स क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, आगे सेवन क्वेश्चन पर। इसकी PDF ले लो सभी लोग गाइस, टेलीग्राम पर दे रहा हूँ, साढ़े नौ सौ लड़के यहाँ पर जुड़े हुए हैं, नौ सौ पचास लड़के जुड़े हुए हैं, आप भी जुड़ सकते हो, ठीक है। तो क्या क्वेश्चन बना, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ होता है, सबसे जटिल कार्बनिक पदार्थ कौन सा होता है? वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, इनमें से कोई नहीं। सातवें क्वेश्चन का सी करेक्ट है, प्रोटीन होती है सबसे यहाँ पर जटिल कार्बनिक पदार्थ, याद रखें कौन सा होता है? प्रोटीन होता है, याद रखें। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है इसका। राज्यसभा धन विधेयक को अपने पास कितने समय तक रोक सकती है? राज्यसभा धन विधेयक को अपने पास कितने समय तक के लिए रोक सकती है? आठवें का ए करेक्ट है, ओनली चौदह दिन तक रोक सकती, रोक कर रख सकती है। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए राइट आंसर इसका जा रहा है, याद रखें फिलहाल ए करेक्ट है। भारत नाम की उत्पत्ति का सबसे, भारत नाम की उत्पत्ति का संबंध किस प्राचीन काल के राजा से है? भारत जो गाइस, भारत जो है, भारत नाम पड़ा है किस, यहाँ पर किस प्राचीन काल के राजा के नाम से पड़ा हुआ है भारत? भरत चक्रवर्ती के नाम पर पड़ा था भारत नाम, ठीक है, भरत चक्रवर्ती करेक्ट है इसका, याद रखें ऑप्शन नंबर सी राइट है। भारत के पहले आईएएस अधिकारी कौन थे? भारत के पहले आईएएस अधिकारी कौन थे? आईएएस अधिकारी की बात कर रहा हूं मैं, बताओ फटाफट कौन थे? अभिनव गुप्ता, रविन्द्रनाथ टैगोर, बिपिन चंद्र पाल और यहाँ पर तीस चौथा सत्येंद्र नाथ टैगोर। करेक्ट है डी, सत्येंद्र नाथ टैगोर है यहाँ पर भारत के पहले आईएएस अधिकारी। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। मनुष्य के हृदय में कक्षों की संख्या कितनी होती है? मनुष्य के हृदय में कक्षों की संख्या कितनी होती है? कितने कक्ष होते हैं मनुष्य के हृदय में? कौन कर रहा है इस क्वेश्चन को? क्या दो होते हैं, चार कक्ष होते हैं, छह कक्ष होते हैं या फिर आपके आठ कक्ष होते हैं? करेक्ट आंसर जा रहा फिलहाल अलेवेंथ क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, मनुष्य के हृदय में कुल चार कक्ष होते हैं, याद रखें आप सभी लोग, कक्षकों की संख्या चार होती है। भारत के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? भारत के पहले मुस्लिम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? प्रथम बात कर रहा हूँ, प्रथम प्रथम मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे? कमेंट करो, बताओ फटाफट। मुस्लिम राष्ट्रपति कौन थे?
डॉक्टर जाकिर हुसैन, अब्दुल कलाम, वीवी गिरी, कोई नहीं। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, डॉक्टर जाकिर हुसैन थे, याद रखें, इसका भी ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? थर्टीन का सी करेक्ट है, लाल लाला लाजपत राय हैं, याद रखें, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है इसका, लाला लाजपत राय। अनहैप्पी इंडिया के लेखक कौन है? लाला लाजपत राय हैं। देखिए सभी क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए और आने के संभावनाएं, आने भी आने आने टाइम मतलब कि आने वाले समय में संभावना है कि क्वेश्चन पूछे जाएंगे, रिपीट होने होंगे और पिछले कई वर्षों से गाइस ये क्वेश्चन रिपीट होते रहते हैं, ठीक ना। वही क्वेश्चन लाया हूँ, आप सभी लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं, अच्छा लग रहा हो जरा सा भी तो प्लीज़ अभी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और पांच लोगों के बाद स्टडी ग्रुप में जरूर शेयर कर दिया करेगा इस आप लोग, ठीक है। क्या क्वेश्चन बना है, गुरुदेव की उपाधि किस प्रसिद्ध व्यक्ति का उपनाम है? गुरुदेव की उपाधि जो है गुरुदेव के नाम से, और मतलब कि किस व्यक्ति को गुरुदेव के नाम से जानते हैं, ऐसा क्वेश्चन है। किस व्यक्ति को गुरुदेव के नाम से जानते हैं, बताओ सीधा सीधा। जयप्रकाश नारायण और रविंद्रनाथ टैगोर, स्वामी विवेकानंद या फिर महात्मा गांधी। फिलहाल करेक्ट आंसर है फोर्टीन क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर बी, रविंद्रनाथ टैगोर को गुरुदेव के नाम से भी जानते हैं। बी करेक्ट आंसर इसका हो जाएगा। देश की पहली महिला विदेश मंत्री कौन थी? देश की पहली महिला विदेश मंत्री कौन थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, विदेश मंत्री की बात कर रहा हूँ, क्वेश्चन बात कर रहा है विदेश मंत्री सुषमा स्वराज, प्रतिभा पाटिल या फिर प्रतिभा देवी सिंह पाटिल, इंदिरा गांधी, सुचेता कृपलानी। करेक्ट है ऑप्शन नंबर ए, याद रखें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, सुषमा स्वराज। ये पहली महिला प्रधानमंत्री थी, ये पहली महिला राष्ट्रपति थी, ये पहली मुख्यमंत्री थी उत्तर प्रदेश की। सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखें। भैया यहाँ पर देख लो फिर से, विदेश मंत्री थी यहाँ पर सुषमा स्वराज, प्रथम प्रथम महिला विदेश मंत्री भारत की सुषमा स्वराज थी। प्रथम महिला राष्ट्रपति थी यहाँ पर प्रतिभा देवी सिंह पाटिल और प्रथम महिला प्रधानमंत्री थी यहाँ पर गाइस इंदिरा गांधी। प्रथम महिला यहाँ पर मुख्यमंत्री थी यहाँ पर सुचेता कृपलानी, जो कि उत्तर प्रदेश की थी, उत्तर प्रदेश में बनी थी। अगला क्वेश्चन देखो, पीटी उषा को किस लोकप्रिय नाम से भी जाना जाता है? पीटी उषा को किस लोकप्रिय नाम से जानते हैं? पीटी उषा को उड़न परी के नाम से जानते हैं, सभी को पता है, पीटी उषा को उड़न परी के नाम से जानते हैं। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? सभी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है इसलिए करा दे रहा हूं, आप लोग भी याद कर लो सभी क्वेश्चन को, रिवीजन कर लो, रिवीजन क्लासेस चलाता रहता हूं। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? प्रथम तो भैया सभी को पता रहता है, दूसरे बताओ फिर तीसरे भी कराएंगे। भारत के दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? लाला लाजपत राय थे, जवाहरलाल नेहरू थे, लाल बहादुर शास्त्री थे या फिर गुलजारी लाल नंदा थे? कौन थे? जल्दी से बताओ कमेंट करके। दूसरे प्रधानमंत्री की बात करूं तो सेवनटीन का यहाँ पर करेक्ट आंसर किसके साथ जा रहा है?
लाल बहादुर शास्त्री थे। याद रखें, दूसरे प्रधानमंत्री कौन थे? लाल बहादुर शास्त्री। प्रथम कौन थे? प्रथम यहाँ पर थे, प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाता है, बट यहाँ पर दूसरे पूछ रहे हैं कि दूसरे थे लाल बहादुर शास्त्री, ठीक है ना। चलिए, अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? अरावली पर्वत का सर्वोच्च शिखर क्या कहलाता है? अठारहवें क्वेश्चन का ए करेक्ट है, गुरु शिखर कहलाता है, याद रखें गुरु शिखर। उन्नीस क्वेश्चन देखो, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? ज्ञान, ज्ञान कहाँ भैया इन्होंने प्राप्त किया था गौतम बुद्ध ने? बोध गया में प्राप्त किया था, याद रखें बोध गया। बोध गया किस राज्य में, कमेंट करके बता सकता है कोई? बोध गया किस राज्य में है? आज का लास्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो, योर स्कोर, अपना स्कोर भी ये कमेंट बॉक्स में शेयर करें जरूर, अपना स्कोर बताएं कितने क्वेश्चन कर पाए हैं यहाँ पर बीस क्वेश्चनों में से। निम्नलिखित में से कौन सी मिश्र धातु है? इसमें से कौन सी मिश्र धातु है? पीतल यानी कि तांबा, ये मिश्र धातु है, याद रखें ऑप्शन नंबर डी करेक्ट है। मिलते हैं किसी नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियोज में। यहाँ पर इसी तरीके की वीडियो चलती रहती हैं, आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लो और गाइस चैनल पर जुड़ जाओ। थैंक यू, जय हिंद।